हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टो कुकिंग वितरानी और क्या आप भी उनी में से हो, जिनको शाही पनीर बहुत अच्छा लगता है वो प्लीज पूरी विरेसिपी देखिए, तो चलिए स्टार्ट करते हैं मैंने लिया है 200 ग्राम पनीर, दो प्याज, दो डमाटर, छे से साथ हमने लिये है काजू, आद्रक और हरे मिर्चे चलिए मसाला बनाते हैं, उसके लिये लिये है मैंने कड़ाई, कड़ाई में डाला है एक चमचोईल, ओइल सारे कड़ाई में फैला देंगे और इसी में हम फ्राई कर लेंगे हमारा पनीर, पनीर को दो मिनिट के लिए फ्राई करेंगे, कड़ाई हमारी गरम हो गई है और तेल भी गरम हो गया अच्छे से तो इसमें हम डालते हैं हमारा पनीर पनीर को आप चाहे तो फ्राइ करें या ना करें शाही पनीर में ऐसे जरूरी नहीं है कि पनीर को फ्राइ ही करें ऐसे ही कच्चा भी डाल सकते हैं, पनीर को दो मिनिट में फ्राइ कर लोगी, क्योंकि मुझे फ्राइ किया हुआ अच्छा लगता है, तो पनीर को पलट के दोनों साइड हम फ्राइ कर लेंगे, जैसे ही पनीर फ्राइ हो जाएगा, तो हम इसको दूद में निकाल लेंगे, काई हो गया है, हुद्ध अध मेंकाका भूद है, जब दिए के करzeniu लाते, उसमें डाल लिया है, प्याज सेम fel लगता हम, पहले लिए थे 2 प्याज, सकतना पलट के लिए है न न Is defend I, लिए सब को हम और दो मिनिट चिलाएंगे हमारा मसाला थोड़ा फ्राइ हो गया इसी में हमने डाले है टमाटर को भी दो मिनिट फ्राइ कर लेंगे और अद्रग भी डाल दिया है इसी मसाले में में डाला है दो क्यूब पनीर इसी को पीस लेंगे इसी से ही बहुत अच्छा टेक्स इसमें डालेंगे हम कुछ खड़े मसाले, जो भी आपके पास अवेलिबल है उसी को आप डाल सकते हैं, तेजपत्ता लॉंग और जो भी आपके पास अवेलिबल है उसको डाल दीजिए, उसी में डाला है मिनी आधा चम्मच जीरा, जीरा से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता जाएंगे और जब तक ऑईल नहीं छोड़ेगा तब तक इसको चलाते रहेंगे लगबग तीन से चार मिंट में ये मीडियम फ्लेम पे आप पका लीजिए, इसमें डाला है मैंने कश्मेरी लाल मिर्च आधा चम्मच, जीरा और जीरा पाउडर डाला है मैंने, धनिया सार मैं मैंने चम्मच मलाई, जो हेंड मैंने बढ़ा चम्मच ये जायता है, और जाधी जायता है मैं मैंने चम्मच को चलाएंगेum दो मिनिट के लिए देखिए कितना सुंदर कलर आया है कश्मीर इलाल मिर्च डालिये तो भूँत ही सुंदर कलर आता है इसका और इसे ही मसाला हम राइ कर लेंगे दो मिनिट और चलाएंगे जिसके साथ क्रीम भी बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है और amientos आउल चोवनें लगा है इसमें हमारा मिक्सी में पांगी डाल के या डूब डाल के आप डाल सकते हैं मिक्सी में जो भी है वो फिर दो मिनिट चलाएंगे हम इसको मीडियम हीट पे गैस को हमें मीडियम ही रखना है और इसको ढख देंगे हम आधा मिनिट के लिए इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आए जाएगा और हमारा मसाला पक जाएगा देखिए कितना सुन्दर कलर आया है और इसमें उबाल भी आया है इसी तरह से इसको हम चलाएंगे और एक बार और नमक हम इसमें डालेंगे सबस नमक आप कभी भी लास्ट में डाल दीजिए जब भी कोई ग्रेवी बना रहे हो तो कि बीच में जो हम दही या दूद वगिरा डालते हैं तो फट जाता है नमक से जब तक यह पक नहीं जाता है तब तक कुछ नहीं डालना है और यह हमारा मसाला पक गया है अच्छे से और में भी और हम डालें पनीर और दोमेत इसको चलाएंगे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है आप बना के टफ़ाइजिए और इसको बहुत अच्छा किया है पक औरल भी अलगे इसका इसको और दोमेत हम रख देंगे डख के जैसे पनीर पक जाए है और रेडी है हमारा शाही पनीर इसको मैंने धनिया और पुदीना से सजाया है यह बहुत ही टेस्टी हो गया है बच्चे तो वेट ही नहीं कर रहे थे जब तक मैं फोटो या खीचू या वीडियो बनाओ देखिए पनीर हमारा रेडी है आप इसको नान पराठा या चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब कर दीजिए और जरूर से हमें बताए कमेंट करके कि कैसा बना है आज का हमारा शाही पनीर थेंक्यू थेल ती समय कर दूर पह elements, मुच्छू थे हैं के लिएर रेडिक, शेखिए बंद Minee के लिए मारा र